Hello everyone, welcome in my YouTube channel Lion Heart Keen Learner. आज हम पढ़ेंगे NCERT science chapter number ten class sixth. तो आज हम करेंगे इसकी full explanation one by one, word to word. Now motion and measurement of distances. Motion, motion means if an object moves from one place to another place is called motion. और टाइम के अकॉर्डिंग अगर एक कोई भी बिंदु या कोई भी ऑब्जेक्ट एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाता है उसे हम उसकी Motion बोलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ए बिंदु पे कोई ऑब्जेक्ट है और वो बहुत देर में किसी बी बिंदु पे पहुँच जाता है, इसमें उसको लगता है टेन मिनट और ये है फाइव किलोमीटर। तो इसको हम Motion बोलेंगे। किसको? Distance travelled per unit time is called motion, उसको हम Motion बोलते हैं। मीन्स किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी और उसमें लगने वाला समय Motion कहलाता है। Now measurement of distances, जितनी भी लेंथ हैं उनका मेजर करना by the different different devices, अलग अलग डिवाइसेस जैसे मेजरिंग टेप है, मीटर स्केल है, किलोमीटर के बारे में हम कर सकते हैं। और नॉर्मली हम कहते हैं ना फित्ता ले आओ उसे माप लेते हैं हम लोग फिट्स में। तो अलग अलग तरह के डिवाइसेस हैं जो मेजरमेंट करते हैं Distances का। So now chapter, there was a general discussion among the children in Paheli and Boojho class about the places they had visited during the summer vacations. Summer vacations में वो बहुत अलग-अलग तरह के प्लेसेस विजिट करके आते हैं, देख के आते हैं, तो उनके बारे में डिस्कशन करते हैं। Some had gone to their negative native village by a train, then a bus and finally a bullock cart. One student had travelled by the by an aeroplane, another spent many days of his holidays going on finishing trips in his uncle's boat. Means बहुत से बच्चे अलग-अलग तरह से ट्रैवल करके हॉलीडेज में घूमने के लिए जाते हैं, कोई बस से, कोई पैदल, कोई बुल कार्ट। बुल कार्ट समझते हो?
टोंगा टाइप होती है, तांगे की जैसी होती है, और बुग्गी भी हम लोकल लैंग्वेज में उसको बोल देते हैं, बैलगाड़ी, तो दैट सेम उसी तरह की होती है। और बहुत से बच्चे एरोप्लेन से घूम के आते हैं, बसेस से, बहुत ज़्यादा तरह तरह के व्हीकल्स हमारे चारों तरफ चलते हैं जिनके द्वारा हम दूरियाँ तय कर सकते हैं, डिस्टेंसेस को ट्रैवल कर सकते हैं। The teacher then asked them to read newspaper articles that mentioned about small wheeled vehicles that moved on the soil of Mars and conducting experiments. Means the teachers then asked, teacher पूछते हैं, रीड न्यूज़पेपर आर्टिकल्स, क्या आपने पढ़ा कि आ, कोई स्मॉल छोटा, छोटे पैरों वाला, यानी कि बहुत छोटे छोटे गोल गोल पहियों वाला कोई आ, मार्स की सोयल, सोयल पे चलती हुई चीज़ जो एक्सपेरिमेंट किया गया है उसके बारे में किसी को कुछ पता है? तो इस बारे में टीचर्स पूछते हैं। These vehicles were taken to by spacecraft all the way to Mars. और ये जो छोटे छोटे व्हीकल्स हैं जो दूसरे ग्रहों पे चलते हैं, that one is the spacecraft के द्वारा पहुंचाए जाते हैं। Next, meanwhile Paheli had been reading stories about ancient India and wanted to know how people travelled from one place to another place in earlier time. Means पुराने लोग, आदिवासी टाइम, एनिशियंट पीपल जो स्टार्टिंग के लोग थे इंडिया में लोग, वो किस प्रकार से ट्रैवल किया करते थे। स्टोरी ऑफ ट्रांसपोर्ट में हम पढ़ते हैं 10.1। Long ago people did not have any mean of transport. Starting में यानी कि बहुत सालों पहले आदमियों के पास किसी प्रकार का कोई भी ट्रांसपोर्ट का व्हीकल नहीं था। They use to move only on foot and carry goods on their back. वो सिर्फ घूमते थे अपने पैरों से और अपनी पीठ पे लेके जाते थे गुड्स, घर का सामान, कोई भी खाने पीने की चीज़ें, वस्तुएं। Later on they begins to use animals for transportation. फिर उसके बाद उन्होंने धीरे धीरे स्टार्ट किया एनिमल्स का ट्रांसपोर्टेशन के लिए। For transport through water routes boats were used from ancient time. और बहुत पुराने समय से पानी में बोट्स का चलना ये बहुत पुराने समय से होता आ रहा है। To begins with boat were simple logs of wood in which a hollow cavity Could be made. और बोट्स बनी होती थी हमेशा किन से? ऐसी लकड़ी से जो बीच में से खोखली होती है, बांस टाइप से। लेटर बैम्बू टाइप से ही बनी होती थी boats. Later people learn to put together different pieces of wood and give shape to the boats. These shape, इन सभी शेप्स को intimated the shapes of the animals living in water. और इनको बनाया जाता था जो पानी में रहने वाले जीव हैं उन्हीं की शेप्स के ऊपर इनको बनाया जाता है, जिससे कि आसानी से उसमें तैर सकें। जैसे recall our discussion of this streamline shape of fish in chapter number 8 और 9। 8 और 9 में हमने पढ़ा है स्ट्रीमलाइन शेप के बारे में। जैसे फिश है, आगे से थोड़ी सी, अ, <clears throat> पतली, बीच में मोटी, फिर पतली और फिर उसके बाद उसकी टेल आ जाती थी। तो इस प्रकार से इन्वेंशन की गई थी। Invention of the wheel made a great change in modes of transport. जैसे ही पहिए की खोज हुई तो उससे क्या है, बहुत ज़बरदस्त क्रांति आई ट्रांसपोर्ट में। The design of wheels was improved over thousands of year. और धीरे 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 उस पहिए का डिज़ाइन अच्छा होता चला गया, इम्प्रूव होता चला गया। और animal were use to pull cart that moved on wheel. और धीरे धीरे एनिमल्स का यूज होने लगा पुल कार्ट को खींचने के लिए, बुग्गी या वगैरह वगैरह चीज़ों को खींचने के लिए उनका उपयोग होना शुरू हो गया। Until the begins of the nineteenth century, 19वीं सदी के आसपास, people still dependent on animals, boats, ships to transport them from place to place. एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए लोग, लोगों ने शुरू कर दिया था डिपेंड रहना एनिमल्स पे, बोट्स पे और शिप्स पे। The invention of steam engine leads to the development of new means of transport. और जैसे ही इन्वेंशन हुई, खोज हुई स्टीम इंजन की, भाप से चलने वाले इंजन की, तो एक नया अध्याय और स्टार्ट हो गया ट्रांसपोर्ट का, जिसे आज हम यूज़ भी कर रहे हैं। काफ़ी ट्रेन्स वगैरह में, अ, पुराने समय में होते थे भाप के engine. Rail roads were made for, for steam engines, driving carriage and wagons. Later came, और ये हम कुछ देख सकते हैं, जैसे, जैसे ही पहिए का आविष्कार हुआ तो बैलगाड़ी आ गई, उसके बाद बढ़ता चला गया और स्टीम इंजन आने के बाद हमारी ट्रेन का भी आविष्कार हो गया। तो ये थे कुछ पुराने टाइम के। Now Automobile such as motor car, truck and buses, motorised boat and ships were used as mean of transport on water. Water पे चलने वाले बहुत से ऐसी चीज़ें खोजी जा चुकी थी उस टाइम तक। The earlier, the early years of 1900 saw the development of aeroplanes. और जैसे ही स्टार्टिंग के उन्नीस उन्नीसवीं सदी के स्टार्टिंग में यानी कि 1900 के आसपास एरोप्लेन्स की इन्वेंशन हो चुकी थी। These were later improve to carry passengers and goods. और ये बहुत अच्छे तरह से पैसेंजर्स को और घर के साजो सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे। Electric trains, monorails, supersonic aeroplanes and spacecrafts are some of the contribution of the twentieth century. और ये सभी जो अभी नाम लिए मैंने, ये सभी ट्वेंटियथ यानी कि बीसवीं सदी के अंदर इन्वेंटेड हो चुके हैं। Now 10.1 shows some of the different modes of transport, place them in the correct order from the earliest mode of transport to the most recent. Are they there any of the earlier mode of transport that are not in use today? 10.2 How wide is this desk? कितना बड़ा है ये डेस्क, बेंच, कोई भी ऐसी चीज़ जिसे हम माप के बता सकते हैं कि ये कितनी बड़ी है, कितनी छोटी है, तो कैसे पता चलेगा? How did people know how far they have travelled? कैसे पता लगता है कि हम कितनी दूर तक घूम के आ चुके हैं? How will you know whether you can walk at all the way to your school और whether you will need to take a bus और ए रिक्शा? किस प्रकार से आपको पता चलता है कि हमें बस की ज़रूरत है, रिक्शा की? सिंपल सी बात है, जैसे जैसे दूरी बढ़ती चली जाएगी, जैसे जैसे डिस्टेंसेस बढ़ती चली जाएंगी, हम उनको मेज़र करते हैं कि दूर है या नज़दीक है, उससे हमें पता लगता है कि हमें पैदल जाने में ज़्यादा आसानी रहेगी या टाइम को बचाते हुए हम किसी व्हीकल, रिक्शा, बस के द्वारा भी हम वहाँ पर पहुँच सकते हैं। It is an often important to know how far a place is. किस प्रकार से हमें पता चलता है? सिंपल सी बात है, हम उसको मेज़र कर सकते हैं, माप सकते हैं। Sometime there are objects whose length and width we need to know. कुछ समय ऐसे आते हैं कि हमें पता होना चाहिए कि ये ऑब्जेक्ट कितना चौड़ा, कितना लंबा है, क्योंकि हम जब भी किसी बढ़ई के पास यानी कि लकड़ी वाले के पास जाते हैं कि भी हमारा ये ये चीज़ बना दो, तो हम उनको बताते हैं कि ये हमारी डायमेंशंस रहेंगी, ये हमारी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट रहेगी चीज़ की, तो उस प्रकार से बनाना है। तो इस चीज़ का पता होना चाहिए। तो ये सभी हमें कहाँ से पता लगेगा? मेजर ऑफ Distances के द्वारा। Now On the teacher's suggestions, they decided to measure the length of the desk. Make a mark exactly in the middle of it and draw a line to separate the two halves of the desk. हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक डेस्क लेंगे और उसको बिल्कुल हाफ हाफ में हम डिवाइड कर लेंगे बाय the किस, मतलब किसी भी चीज़ से हम उसको डिवाइड कर सकते हैं हाफ हाफ में। Next one, both Paheli and Boojho are very fond of playing gilli danda with their friends. Boojho brought a set of gilli and danda with him. Here is how they try to measure the length of the desk using the danda and the gilli. The desk seems to be heavy, having a length equal to danda length and two lengths of the gilli. So, drawing a line in the middle of the desk leaves each of them happy with a half of the desk. अब हम क्या करेंगे, इस डेस्क के ऊपर सिंपल है, एक गिल्ली और एक डंडा, और एक गिल्ली और एक डंडा, दोनों दोनों तरफ इतना पूरा बराबर बराबर माप के बीच में से एक लाइन निकाल देंगे। So next page, hello, now when measured with the new set of gilli and danda, the desk length seems to be about two danda lengths, one gilli length with a small length still left out. This is less than one gilli length. Now what? अब क्या होगा? What would you suggest Paheli and Boojho do the do to measure the length of the whole desk? Can they use a cricket wicket and balls to measure the length, or do you think that this might create the smaller problem? Means हाँ, ये भी, इससे भी एक प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती है अगर वो अच्छी तरह से ना आए तो, लेकिन हम एक गिल्ली और एक डंडा के हिसाब से हम इसको टू हाफ्स में बांट सकते हैं। Next, one thing they could do is to take a small length of string and make two points on it. This will be string length. They can measure the width of the desk in string length. How can they use to string to measure distance less than the length of the string? They can fold the string and mark it into half, 1 by 4 and 1 by 8 strings length. Means हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग्स को स्ट्रिंग्स से हम अगर अपनी टेबल को मापना चाहते हैं तो सीधी सी बात है, उसके ऊपर हम मार्क कर लेंगे। स्ट्रिंग लेंथ थोड़ी सी बड़ी होती है तो उसके ऊपर मार्क कर लेंगे one by two, one by four, one by eight. Now Perhaps Paley and Boojho can measure the exact length of the desk using to using the string. You would say that they should use the scale in their geometry box and solve their problem. Yes, of course. हाँ, आप क्या कर सकते हैं, अगर इससे नहीं आती स्ट्रिंग से, इसकी लेंथ नहीं, अ, मेजर हो पा रही, तो आप क्या करें, only just put out the scale from your geometry box and to solve the problem of Boojho. Now, before such standard scales were made, and he has been trying to follow different methods of measuring distances. अब आपको अच्छी तरह से पता ही है कि बहुत अलग-अलग प्रकार के स्टैंडर्ड स्केल्स आ चुके हैं जिनके द्वारा हम अलग-अलग तरह की डिस्टेंसेस को माप सकते हैं। There are so many occasions when we come across and need to measure lengths and distances. ऐसे बहुत से मौके आते हैं जिन पे हम लोग लेंथ को मेज़र करते हैं, डिस्टेंस को मेज़र करते हैं, मापते हैं। जैसे कि एक टेलर, अ, कुर्ता काटने से पहले उसको मापता है कि कपड़ा कितना है। एक carpenter to need measure the height and width of the cut cupboard. Cupboard की हाइट एंड विड्थ का पता होना चाहिए ताकि वो अच्छी तरह से उसका फिक्स्ड डोर बना सके। The farmer need the farmer need to needs to know the length and breadth और the area of his land to know how much seeds he can sow and how much water would be needed for his crop. तो एक फार्मर को भी आवश्यकता होती है कि कितनी लेंथ और ब्रेड्थ के एरिए में मैं कितने सीड्स बीजाई कर सकता हूँ और कितना पानी मेरा लगेगा। Suppose you are asked how tall you are, you want to tell the length of the straight line from the top of your hand head to the heel of your feet. How long is this room? कितना लंबा रूम है, डेस्क की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, how far it is from Delhi to Lucknow, कितनी दूर है ये दोनों आपस में, मून से अर्थ कितनी दूर है। तो ये काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जिनका जो आंसर हमें सिर्फ और सिर्फ किससे कहाँ से मिल सकता है, किसी भी चीज़ को मापने से या उसकी बताने से डिस्टेंस कितनी दूरी पे है वो। All these questions have one thing in common, they all concern distance between two places. ये सारे जितने भी क्वेश्चन हैं सभी में सिर्फ और सिर्फ डिस्टेंस के बारे में ही पूछा जा गया है। The two places may be close enough, दो प्लेसेस आपस में बहुत नज़दीक हो सकते हैं, like the end of the table and they may be far apart और दूर भी हो सकते हैं, like Jammu and Kanyakumari. Let us do a few measurement to see what exactly we need to do when we measure distances और लेंथ्स। हम क्या करते हैं, कैसे करते हैं, वो कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स जिनसे हम क्या कर सकते हैं, कोई डिस्टेंस और लेंथ को मेजर माप सकते हैं। 10.3 सम मेजरमेंट्स, कुछ ऐसे मेजरमेंट्स जो हम देखते हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। Work in groups and each of you do this activity one by one using your foot as a unit of length. Measure the length and breadth of the classroom. It is possible that while measuring these, you may find some part remain to be measured as it is smaller than your foot. तो आप बहुत सारी लेंथ्स और डिस्टेंसेस को माप सकते हैं, जैसे आपके क्लासरूम को माप सकते हैं by your foot, but different जो जैसे आपसे छोटा कोई है तो उसके छोटे फिट्स होंगे, कोई बड़ा है तो उसके बड़े, तो वो हर बार काउंटिंग थोड़ी सी अलग आएगी। तो इसको हम सही नहीं कह सकते कि सही मापा जा गया है इसको। Use a string to measure the length of a part of your foot as you did before. Record your observations in table 10.1. अब नेम ऑफ स्टूडेंट्स, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट जिनके आप फिट प्रिंट्स को यूज़ करते हैं अपनी क्लास की दूरी मापने में, डिस्टेंसेज लेंथ्स मापने में, उनके नाम, length of the classroom, width of the classroom. तो ये कितनी कितनी आई, सभी की अलग अलग आएगी, I know very well. So second activity में ये क्या दिखाता है कि हम अपने हैंड स्पैन से भी क्या है डेस्क को माप सकते हैं, but this also be different for different different students because some having big bigger one और some having smaller one. Here to you many find may find that you need string lengths equal to your handspan and then fraction of this string length of to make the measurement. Record all observations in table 10.2. We see that measurement means the comparison of an unknown quantity. Comparison करेंगे हम लोग unknown quantity का। Next इसमें हम फिल कर सकते हैं टेबल 10.2 में। Who measured the width of the table, उसके बारे में, number of the hand spans, कितने हैंड स्पैन्स उसके इसमें आए हैं। Next, with some known quantity this known fixed quantity is called unit. और कुछ नॉन क्वांटिटी जैसे, अ, कितने हैंड स्पैन आए हैं तो that one is, उसको हम कह सकते हैं unit. A one hand span is means hand span is a unit. 1, 2, 3, these are the digits. So but you know very well these both hand spans with other students hand spans not equal. So it is not appropriate unit. So the result of a measurement is expressed in two parts. One part is a number, the other part is the unit of the measurement. I told you. For, for example, if in activity the length of the room found to be 12 lengths of your foot, then the 12 is the number and foot is the unit. I told you about this, uh, about your hand span. Now study all the measurements recorded in table 10.1 and 10.2 are all the measurements for the room using everyday foot. Everyday's foot equals are everybody's measurement by hand span of the width of the table equal? No. Perhaps the result could not be different, could not, uh, could be different as the length of your handspan and that of your friends may not be the same. ये अलग-अलग आएंगे जितने भी आएंगे, और सभी के सभी जितने भी रिजल्ट्स हैं वो एक दूसरे के साथ सेम नहीं हो सकते। Similarly the length of the foot may be slightly different for all the students. Therefore when you tell you measurement using your hand span or length of the feet as a unit to others, they will not be able to understand how big and actually length is unless they know the length of your handspan or feet. Means हम ये नहीं जान पा-, जान सकते कि हमारे हैंडस्पैन की एक्चुअल लेंथ कितनी है, फुट की एक्चुअल लेंथ कितनी है, जिससे हम ये बता सकें कि एक्चुअल में इतनी लेंथ हम माप चुके हैं। We see therefore the sum of some standards units of the measurements are needed that do not change from person to person. इसीलिए हमें जरूरत, आवश्यकता होती है कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट्स की। मीन्स ऐसी यूनिट्स जो हर जगह पे एक जैसी हों, जिनमें कोई चेंजिंग ना आए। मीन्स जैसे एक हैंड स्पैन दूसरे बच्चे के हैंड स्पैन से छोटा या बड़ा हो सकता है, बट ये यूनिट्स कभी भी चेंज नहीं हो सकती, चाहे वो country to other country, person to person, किसी की भी, कहीं भी, कैसे भी। So Now 10.4 standard units of measurement. अब हम बात करेंगे स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरमेंट्स के बारे में, मीन्स ऐसी यूनिट जो हर जगह पे लागू हो सके और एक जैसी रहे। In ancient time the length of the feet, the width of a finger and the distance of a step were commonly used as the different units of the measurement होती थी। फिंगर्स की विड्थ, फुट और स्टेप कॉमनली ये सारी चीजें यूज होती थी मापन क्रिया में। Next they next the people of the Indus Valley civilization must have used very good measurement of length because we see evidence in excavations of perfectly geometrical constructions. हम देख पाएंगे इंडस वैली जो थी सिविलाइजेशन में, वहां पर कुछ अच्छी तरह से मापन क्रियाएं अच्छी थी, जिनके कारण क्या है वहां की जितनी भी बनी हुई मूर्तियां हैं या कंस्ट्रक्शंस हैं वो सारी सिमेट्रिकल यानी कि ज्योमेट्रिकल एक सही ढंग से थी मापन क्रियाएं। A cubit as the length from the elbow to the finger tips was used in ancient Egypt. और क्यूबिट यूज किया जाता था इजिप्ट्स के द्वारा। And was also accepted as a unit of length in the other parts of the world. और अलग-अलग हिस्सों में भी इसको एक लेंथ के रूप में, यूनिट के रूप में माना जा चुका था। But people also use to foot as a unit of length different parts of the world. Foot को भी यूज करते थे। The length of the foot used varied slightly from region to region. और ये जो फुट की लेंथ थी ये रीजन टू रीजन थोड़ी सी अलग-अलग रहती थी। People measured a yard of cloth by the distance between the end of the outstretched arm and their chin. Outstretch arm और देयर चिन यानी कि ठोडी से लेके हाथ की फिंगर की लास्ट सिरे तक के, ऐसा भी कुछ यार्ड के रूप में हम माप, मापते थे पहले। रोमन्स कुछ ऐसा ही करते थे। In ancient India small length measurements used were an angle, यानी कि अंगल, उंगली कहते थे उसको, फिंगर्स जिसे हम बोलते हैं, और ए मुट्ठी फिस्ट, मुट्ठी को हम जैसे मुट्ठी बंद कर लेते हैं उसको फिस्ट बोलते हैं। Even today we can see flower sellers using their forearm as a unit of length of for garlands in many towns of India. और बहुत जगहों पे अब आज भी हम देखते हैं कि क्या है, फोर आर्म्स के द्वारा, अ, मापी जाती है, अ, लंबाई।
जैसे कि एक फ्लावर सेलर करता है। Next, however every, every one body parts could be of slightly different sizes. सभी के जि-, जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं सभी पर्सन्स के पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं, उनकी लेंथ ब्रेड्थ वेरी करती है बॉडी पार्ट्स की। तो नेक्स्ट हम चलते हैं सेकंड पार्ट्स की तरफ इसकी। Have caused confusion in measure, measurement, और इसके कारण क्या है, बहुत सारे कंफ्यूजन्स पैदा होते थे मापन में। In 1790 the French created a standard unit of measurement called the metric system. सबसे पहले फ्रेंच ने क्रिएट किया था एक स्टैंडर्ड मेजरमेंट ऑफ यूनिट्स का system, that one is the metric system. For the sake of uniformity, और ये सिर्फ किया गया था बनाने, एक जैसा बनाने के लिए, मीन्स हर जगह पे एक जैसी यूनिट्स को यूज किया जाए, एक जैसी दूरी प्राप्त हो जब भी कोई गणना दी जाए कि 10 किलोमीटर, 10 मीटर, 10 सेंटीमीटर, तो ये एक जैसा होना चाहिए सब जगह पे। तो इसके लिए क्या है, मैट्रिक सिस्टम लाया गया था, किसके द्वारा, फ्रेंच के द्वारा। For the sake of uniformity, scientists all over the world have accepted a set of standard unit of measurement. एक जैसी, एक जैसी यूनिट्स बनाने के लिए जितने भी स्टैंडर्ड, अ, जितने भी scientist all over the world थे, सभी ने एक्सेप्ट किया कि स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरमेंट आनी चाहिए। The system of units now used is known as the international system of units, यानी कि एसआई यूनिट्स। जो आज के समय में हम यूनिट्स यूज करते हैं, that system is the SI unit of length is metre. और इस इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स के अंदर, एसआई यूनिट्स के अंदर आता है लेंथ को हम मीटर में मेजर करते हैं, मीन्स मीटर की जो लेंथ है वो हमारी स्टैंडर्ड यूनिट है। किलोमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, ये सब मीटर से बनते हैं, सब मीटर का ही एक पार्ट है जो बनते हैं। Okay, a metre scale is shown in figure 10.6, देखा होगा आपने। Also shown in is the 15 centimetre scale in your geometry box. आपके ज्योमेट्री बॉक्स में भी इसी का पार्ट होता है वो 15 सेंटीमीटर का। Each metre is divided into 100 equal divisions called centimetres. See, 1 metre equal to 100 centimetre, 1 centimetre is equal to 10 millimetre. For measuring length distances metre is not convenient units.
We define a larger unit of length, it is called kilometre. Metre जो है एक ऐसी लेंथ है जो लार्ज डिस्टेंस के लिए सही नहीं होती। मीन्स हम उसको लार्ज डिस्टेंस के लिए बनाएंगे तो उसमें डिजिट्स बहुत आ जाएंगे आगे, तो इसलिए हम क्या करते हैं, किलोमीटर को यूज करते हैं। 1 kilometre is equal to 1000 metre. Now we can repeat all our measurements activities using a standard scale and measure in SI units. Before we do that, we, we do need to know the correct way of measuring lengths and distances. मापने का जो सही तरीका है वो हमें आना चाहिए पहले तो। This is the metre scale. See, this is the metre scale. 10.6 में दिखाया गया था आपको metre scale. 100 centimetres is written on over it. So next, the 10.5 correct measurement of lengths. In our daily life we use various types of measuring devices. We use a meter scale also. For measuring lengths, a tailor uses a tape, whereas a cloth merchant uses a meter rod. आपने देखा होगा जब भी कपड़ा खरीदने जाते हैं तो कपड़ा जो खुला कपड़ा होता है उसको मापने के लिए हमेशा वो एक रोड रखता है अपने पास, जिसे हम मीटर स्केल कहते हैं। For measuring the length of the an object you must choose a suitable device. You can not measure the girth of a tree और the size of your chest using a metre scale. Metre scale के द्वारा हम ये दो चीज़ें नहीं माप सकते। हमेशा जब भी गोलाई की कोई चीज़ होती है तो हम क्या करते हैं, उसके लिए हम measuring tape is the suitable for this. Means measuring tape आपने देखा होगा जितने भी सिलाई करने वाले टेलर हैं उन सब के पास मेजरिंग टेप होता है। For small measurements such as length of your pencil you can use your 15 centimetre scale from your geometry box कर सकते हैं आप। Next, in take measurements of a length we need to take care of the following. First, the place the scale in contact with the objects along its length as shown in figure. अच्छी तरह से कॉन्टैक्ट करेंगे, फर्स्ट 0 यूनिट्स का और लास्ट में कितनी यूनिट इसमें आती है। Second point, in some scales the end may be broken, टूट जाता है। You may not be able to see the zero mark clearly, then you can start from one, one एक वन की रीडिंग से आप उसको शुरू कर सकते हैं। Next, Taking measurement from the zero mark of the scale, you can use any other full marks of the scale, say 1 centimetre. आपने देखा होगा, बहुत सारे स्केल्स देखे होंगे, आपके हाथ में जो स्केल है, हमारी जो, अ, स्टडी के अंदर यूज होता है, उस स्केल पे आप देख सकते हैं कि 1 सेंटीमीटर का मार्क लगा होता है, फिर 2 सेंटीमीटर, फिर 3 सेंटीमीटर। मीन्स इक्वल Distances पे इक्वल मार्क्स वहाँ पर लगे हुए आपको दिखाई देंगे। Then you must subtract the reading of this marks from the reading at the other end. Means हम अगर किसी चीज़ को मापते हैं तो उसकी रीडिंग यानी कि 1.0 लिखा हुआ है और लास्ट में जहाँ तक रीडिंग है, मान लो 8 आ गई, तो 8 में से 1 को माइनस करके हम बता सकते हैं भाई 7 सेंटीमीटर की ये चीज़ है। अगर हम स्केल को 0 से स्टार्ट कर लेते हैं तो हमें उसमें रिड्यूस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Therefore the length of the object is 14.3 minus 1.0 centimetre is equal to 13.3 centimetre. See, this is the scale by which we can use to measure the objects. Next B, यहाँ से अगर मा-, मापेंगे यानी कि 1 से अगर मापेंगे, अ, 14.3 आया तो थर्टीन पॉइंट, 13.3 ही इसकी डिस्टेंस रहेगी। देख रहे होंगे आप, आपके सामने है। तो उसका अगर 0 से स्टार्ट किया तो 13.3 रीडिंग शो करेगा, अगर 1 से स्टार्ट किया तो 14.3 रीडिंग शो करेगा। नेक्स्ट है third point, correct position of the eye is also important for taking measurement. और हमारी जो आईज की पोजीशन है उसकी करेक्टनेस होनी बहुत ज़रूरी है, सही तरीके से मेजरमेंट होना सही जरूर, बहुत ज़रूरी है। मीन्स अगर हम ऑब्जेक्ट को माप रहे हैं तो हम उसके बिल्कुल 90 डिग्री, मीन्स बिल्कुल 90 डिग्री पे होने चाहिए, जहां स्केल रखा था उसी के बिल्कुल सामने हमारी आंखें होनी चाहिए, जिससे कि हम उसको अच्छी तरह से पोजीशन को माप सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ए बी सी, तो करेक्ट जो थी वो दैट वन इज द बिल्कुल perpendicular to the device, device के बिल्कुल परपेंडिकुलर मीन्स बिल्कुल सामने जहां पर हमने डिजिट्स चेकआउट करनी है, ये रीडिंग देखनी है, उसके बिल्कुल परपेंडिकुलरली पोजीशन पे हम लोग क्या करेंगे, अपनी आंखें रखेंगे, जिससे हमें अच्छी तरह से दिखाई दे। अगर हम तिरछा देखते हैं तो हमें हमेशा यूनिट्स में फ़र्क नज़र आएगा ही आएगा। ये आप अपनी गाड़ी के अंदर भी कर सकते हैं, जैसे, अ, 80 किलोमीटर पर सेकंड, अ, पर मिनट की, अ, पर हावर की स्पीड से कोई गाड़ी चलती है, अगर हम तिरछा कंडक्टर सीट पे बैठ के देखते हैं तो वो हमें 85 किलोमीटर पर हावर लगेगी। और अगर हम ड्राइवर से उसकी राइट हैंड साइड से बाहर से देखते हैं तो वो 75 लगेगी, लेकिन ड्राइवर को अच्छी तरह से पता होता है कि इस बिल्कुल सीधी 80 पे 80 किलोमीटर पर हावर की स्पीड से हमारी गाड़ी चल रही है। तो इसका मतलब क्या है, हमारी आंखें बिल्कुल सामने होनी चाहिए उसके, तब हमें अच्छी तरह से करेक्ट डिजिट्स का, करेक्ट यूनिट्स का पता लग पाएगा कि हाँ ये चीज़ हमारी सही है। Now activity 3, measure the length of your classmate using hand span and then using a metre scale. For this ask your classmates to stand with his back against a wall. तो इस प्रकार से क्या है, काफ़ी बच्चे आपस में भी, अम, make a mark on the wall exactly above his head, बिल्कुल हेड के ऊपर अपने क्लास के अंदर भी बना सकते हैं कि आज किसकी हाइट कितनी है, उसको चेक करने के लिए। तो उसमें क्या करेंगे, जस्ट, अ, खड़ा है बच्चा दीवार के बिल्कुल साथ, उसके जस्ट ओवर द हेड हम उसके एक निशान लगा देते हैं जिससे हम माप सकते हैं कौन किससे बड़ा कौन किससे छोटा है। और यहाँ अपने दोस्तों की हाइट्स लिख भी सकते हैं सेंटीमीटर्स में, माप सकते हैं हम लोग सेंटीमीटर्स में हम लिख सकते हैं अपने, अ, सेंटीमीटर स्केल से उसको माप के। Study carefully result obtained by the different students. The result in column 2 may be different from each other as the length of an hand span may be different for different students. Look, और अगर हम हैंड स्पैन से इसको मापते हैं तो ये हर बच्चे की अलग-अलग भी हो सकती है। जैसे एक ही बच्चे की हाइट अलग-अलग बच्चा अगर मापे तो वो अलग-अलग भी आ सकती है, क्योंकि हैंड स्पैन सभी के एक जैसे नहीं होते। So at the result in column number 3 where the measurements are done using a standard scale, the result will may be close to each other, सभी के एक जैसा हो सकता है, बट आर दे एग्जैक्टली, बिल्कुल एग्जैक्टली सही होगा वो, इक्वल, सभी का इक्वल आएगा जितने भी बच्चे हैं, अगर उन्होंने सही मीटर स्केल का यूज किया है तो। If not, why do you think there is a distances, differences? तो क्यों इसमें, अ, अलग-अलग तरह के डिफरेंसेस आए हैं, इसके बारे में सोच सकते हैं। After all everybody is using the same scale and not different hand span. This could be due to small errors in taking observations. Observations लेते समय थोड़ी-थोड़ी, जैसे मैंने अभी एक गाड़ी की स्पीड का 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड का भी एग्जांपल दिया था, उसी प्रकार से देखने वाले की पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि सही है या गलत है। Next 10.6, measuring the length of a curved line. Curved line की लेंथ को मापना। We can not measure the length of a curved line directly by using the metre scale के द्वारा हम नहीं माप सकते क्योंकि ये सीधा होता है और कर्व्ड लाइन थोड़ी सी तिरछी होती है, लूप में होती है। When can sorry, we can use a thread to measure the length of a curved line. हम एक धागे का यूज कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सक-, देख सकते हैं कर्व्ड लाइन हमने लगा दी है। इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक धागे को ए सिरे से लेके इसके साथ साथ रखते चले जाएँगे और बी सिरे तक मिला देंगे। फिर इस धागे को हम क्या करेंगे, सीधा करेंगे और अपने मीटर स्केल से इसको माप लेंगे, जिससे क्या है, हमें एग्जैक्ट दूरी डिस्टेंस का पता लगेगा कि A to B total length कितनी है, इनके बीच में डिस्टेंस कितनी है। On repeating this process till the other end of B of the curved line is reached, ma-, make a mark on the thread where it is touches the end B. B end जहाँ टच करता है धागा उसको मार्क कर लें और फिर उसको उस मार्क तक, जी मतलब धागे की स्टार्टिंग से लेकर उस मार्क तक उसको माप लें, तो हमें पता लग जाएगा कि कितनी है हमारी कर्व्ड लाइन की distance. We see that we need a lot of care to ensure that we are measuring distances and length correctly. हमें बड़ा सावधानी पूर्वक, सुविधापूर्वक हमें क्या करना पड़ता है, आराम से अपनी कोई भी लेंथ को मापना होता है बिल्कुल सही तरीके से। We need some standard units and devices with which we measure these distances and can convey our results to others. और जब हम इसको अच्छी तरह से माप सक-, माप लेते हैं डिवाइसेस के द्वारा, स्टैंडर्ड यूनिट के द्वारा, तो हम दूसरों को ये मैसेज कन्वे कर सकते हैं कि इसकी स्टैंडर्ड यूनिट इतनी है या इतनी है। That one. Now 10.7, moving things around us, हमारे चारों तरफ चलती हुई चीजें। Activity 5, think of some objects you have seen recently. सोचो जो आपने स्टार्टिंग में अभी कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखे हैं जो चलते हुए आपके सामने आए हैं। List them, table number 10.4। 10.4 के अंदर आप इसकी लिस्ट बना सकते हैं। Object at rest, house, table, clock, object in motion, a flying bird, second hand of the clock, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जैसे व्हीकल्स हैं, साइकिल, बाईसाइकिल, ये सभी क्या आपको चलती हुई नज़र आई होंगी। सो, इनके बारे में हम बात करेंगे अच्छी तरह से। You might have noticed that the bird is not at the same place after some time. एक बर्ड, एक पक्षी कभी भी एक ही समय, अ, कभी भी एक ही स्थान पे काफ़ी लंबे समय तक नहीं बैठा रहता, वो इधर उधर उड़ता रहता है, चलता रहता है। While the table is the same place while the table is at the same place. लेकिन एक टेबल हमेशा सेम अपने ही स्थान पे रहती है लगभग। On this basis you may have decided whether an object is at rest और इन Motion. इस, इन चीज़ों के हिसाब से आप बता सकते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट Motion में है या रुका हुआ है। मीन्स हम बता सकते हैं कि टेबल फिक्स्ड है तो उसको स्टेशनरी बोल देंगे, एक हाउस फिक्स्ड है तो इसको स्टेशनरी बोल देंगे, एक बस स्टैंड फिक्स जगह पे है तो वो चेंज नहीं होता तो उसको हम स्टेशनरी बोल देंगे। लेकिन उससे जितनी दूर हम रहते हैं, जैसे बस स्टैंड से 4 किलोमीटर दूर हम रहते हैं तो हम बोलेंगे एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट बस स्टैंड से हम 4 किलोमीटर नॉर्थ, साउथ और ईस्ट में हम रहते हैं। कुछ भी बता सकते हैं इस प्रकार से। Now activity 6, select a place where you find ants. Spread a large sheet of white paper on the ground and keep a little sugar on it. Ants are likely to be attract, attracted to the sugar and you will find many ants crawling on the sheet of a paper soon. बहुत जल्दी काफ़ी सारी और भी एंट्स उसमें आ जाती हैं, जैसे कि देख, देख सकते हैं आप। तो इनका जो पाथ है, पाथ एक ही हम एंट का पाथ को डिसाइड कर सकते हैं, पहले ये इसके पास, फिर ये, फिर ये इधर, फिर ये इधर, तो इस प्रकार से लास्ट तक। तो इसने कितना, कितनी डिस्टेंस को कवर किया, तो हम वही सेम हम एक थ्रेड लेंगे, वो इसके पाथ से हम रखेंगे इसके पाथ पे, फिर इसको सीधा करेंगे। जो लास्ट एंड है, जहाँ पर ये लास्ट होता है इसके शुगर क्रिस्टल्स का, दैट वहाँ तक इसको सीधी कर लेंगे और फिर हम मीटर स्केल्स को माप सकते हैं। तो Motion of ant के बारे में हम बता सकते हैं कि, और उसमें एंट को कितना टाइम लगता है उससे हम इसको डिवाइड करेंगे तो Motion of ants के बारे में हमें अच्छी तरह से पता लग जाएगा। Each point you have marked shown where the ant moved to in intervals of a few seconds. तो हर एक मार्क्स, हर एक पोजीशन को हम लोग क्या करते हैं, माप लेते हैं भाई कितनी देर में एक एंट दूसरी पोजीशन पे पहुंचती है, उसको भी हम रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो इस प्रकार से ये जो Motion है एंट की, ये दो प्रकार से हो सकती है। एक बिल्कुल यूनिफॉर्म Motion हो सकती है, दूसरी नॉन यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म Motion हम किसको बोलेंगे, बिट एक इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर इक्वल डिस्टेंस को ट्रैवल करके कोई भी चीज़ चल रही है उसे हम बोलेंगे uniformly Motion, uniform Motion. Non uniform equal distance को अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम्स के अंदर वो कवर करते हैं, that one is the non uniform Motion.
Now 10.8 types of motion. Motion के type. You may have observed the motion of a vehicle on a straight road, march past of a soldiers in a parade और the falling of a stone. आपने देखा होगा कि सीधी रोड पे चलता हुआ व्हीकल और मार्च पास्ट करते हैं जो सोल्जर्स सिपाही, वो देखे होंगे आपने, बिल्कुल सीधे जाते हैं। और एक जब भी कोई स्टोन ऊपर से गिरता है, कुछ हाइट से गिरता है, तो उसका भी आपको पता होगा भी बिल्कुल सीधी लाइन में वह नीचे तक आता है। What kind of motion is this? कौन सी ये एक Motion है? तो इस Motion के बारे में आपको बताऊंगा। This, this, this is the example of rectilinear motion. ये सभी रेक्टिलिनियर Motion है। A motion which is in a straight line is called rectilinear motion. एक ऐसी Motion जो बिल्कुल सीधी रेखा में होती है, that one is the rectilinear motion. Next, in all these examples we see that the objects move along a straight line. This type of motion is called rectilinear motion. Activity 7 में हम देखेंगे कि अलग-अलग प्रकार की मोशंस इसमें आपको देखने को मिलेंगी। Take a stone, tie a thread to it and wield it with your hand. एक स्टोन लें, उसको एक धागे से बांधें और उसको घुमाएं अपने हाथ से, तो आपको observe the motion of the stone, stone की Motion को आप ऑब्जर्व करें। We see that the stones move along a circular path. हम देख रहे हैं कि एक स्टोन है वो सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है बारी बारी से। In this motion the distance of the stone from your hand remains the same. This type of motion is called circular motion. इस Motion में जब जो कि हमारे हाथ से स्टोन की दूरी सेम रहती है और वो घूमता है, सर्कुलर लूप में घूमता है, that one is the circular motion. Next, कुछ मोशंस हैं जैसे आप देख सकते हैं, अ, some objects in the circular motion, fan, fur of fans like this. The motion of a point marked on the blade of a electric fan or the hands of the clock are example of circular motion. The electric fan or the clock by themselves are not moving from one place to another, but the blades of the fan rotate and so do the hand of a clocks. If we mark a point anywhere on the blades of a fan on the hands of the clock, the distance of the these points from the center of the fan or the clock will remain the same as they rotate. In this some cases, an object repeats its motion after some time.
इस ऐसे केसेस में एक ऑब्जेक्ट क्या है, अपनी Motion को रिपीट करता है कुछ समय के लिए। This types of motion is called periodic motion. Means ऐसी Motion जो रिपीटिटिव हो और सेम हो और रेगुलर इंटरवल के बाद हो, ऐसी मोशंस को हम बोलते हैं पीरियोडिक Motion. मीन्स पीरियड्स के हिसाब से Motion करते हैं। जैसे 1 hour always after the 60 minutes, तो ये क्या है, Motion रिपीटेड रहती है, 12 आवर्स, 12 आवर्स, 12 आवर्स। तो this is an periodic motion. Take the stone tied, tied with a string with you used in activity 7. Now hold the string in your hand and let the stone hang from it. एक इससे स्ट्रॉन्ग स्टोन आप टांग सकते हैं। The this is a pendulum, और ये एक पेंडुलम की तरह काम करेगा। Pull the stone to one side with the hand and let it go. इसको जाने दें, थोड़ा सा खींचें और इसको जाने दें, फिर ये आपको नीचे हिलता हुआ दिखाई देगा, जैसे एक क्लॉक, पेंडुलम क्लॉक जैसे होता है उसकी तरह इसका पेंडुलम जैसे घूमता है, वैसे ये भी क्या है, मूव करेगा। तो सेम कुछ समय बाद same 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 periodic motions का एक ये एग्जाम्पल कहलाता है। A branch of a tree moving to fro, fro, motion of a child on a swing, strings of a guitar, the membrane of the drum are all example of the periodic motion. सभी ये एग्जाम्पल हैं किसके, पीरियोडिक Motion के। सो नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ, this is the example of periodic motion. This also example of periodic motion, B pendulum clock, string, और एक ये बेल है, तबला है, तो इन सब की जो मेम्ब्रेन, तबले की मेम्ब्रेन है जो पीरियोडिक Motion करती है, सही रे-, रेगुलर इंटरवल के बाद क्या है ये चलती है। Object are part of its repeats its motion after a fixed interval of time. This motion is called periodic motion. So you must have observed that the remains at the same locations while any points on its wheel moves with a circular motion. It also has a needle that moves up and down continuously. As long as the wheel rotates, is it is not, it is, is not it, this needle is undergoing a periodic motion. आपने देखा होगा मशीन की जो नीडल है वो बारी-बारी से एक ही Motion बारी-बारी करती है, रिपीटेटिव Motion करती है। That one is also example of periodic motion. Have you observed closely the motion of a ball along the ground here?
The ball is rolling on the ground. एक बॉल है वो ग्राउंड के ऊपर चल रही है, अ, मतलब हमने पुश किया उसको थोड़ा सा तो वो चल पड़ी, तो उससे हमें पता लगता है कि बॉल साथ में, अ, डिस्टेंस ट्रैवल करते करते अपने आप रोल भी होती है, रोलिंग भी करती है, रोटेट भी करती है। तो ऐसी जितनी भी जो अपने एक्सिस पे जितनी भी वस्तुएँ आपस अपने आप ही घूमती हैं या उनको घुमाया जाता है, अपने ही एक्सिस पे, अक्ष पे घूमती हैं वो, that one is the example of rotating motion. वो सभी चीज़ें एक एग्जाम्पल है रोटेटिंग Motion की, एक ही जगह पे रोटेट होती हैं। We did many measurements activities and discussed some kinds of motion. We saw that motion in is a change in the change in the position of an object with time. The change in this position can be determined through distance measurement. और बेटा हमें ये लेसन पढ़ के पता लगता है अच्छी तरह से कि Motion क्या है, बस एक पोजीशन के अंदर चेंज, किसी भी चीज के पोजीशन के अंदर चेंज इज कॉल्ड Motion, उसे हम Motion बोलते हैं with respect to time, time के according. The change in this position can be determined through distance measurement. This allows us to know how fast or slow a motion is. Means उसमें लगने वाला जो समय है वो बताता है कितनी तेज है कोई Motion, कितनी धीरे है। The movement of an snail on the ground, a butterfly fluttering from flower to flower, a river float, flowing, an aeroplane flying, moon going around the earth and blood flowing inside our bodies show that there is motion everywhere around us. Means ये सारे जितने भी हमारे चारों तरफ जितनी भी चीजें मूव करती हैं, ये सारे के सारे एग्जाम्पल ऑफ मोशंस हैं। Then, uh, this chapter is over, completed. Now please like, share and comment my YouTube channel Lion Heart Keen Learner. Subscribe and press bell icon also for more updates. Okay.